Everyone, welcome back to your favourite channel Magnet Brains. मैं हूं शिप्रा तिवारी और यहाँ पर आपको बिल्कुल free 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 education provide कराया जाता है मेरे बच्चों, ताकि आप अपनी लाइफ में बहुत अच्छा कुछ कर सके। सो, आज की कहानी जो मुझे सुनानी है आप सुनेंगे अपनी और सिर्फ अपनी शिप्रा मैम की जबानी बच्चों। और आज हम पढ़ने वाले हैं microbes का आखिरी रोल और ये चैप्टर खत्म। किसी बच्चे ने मुझे कमेंट किया कि मैम टर्म टू निकले जा रहा है, आप चैप्टर कब पढ़ाओगे? सब पढ़ाऊंगे बेटा, टेंशन नहीं लो, ठीक है। दो, दो चैप्टर खत्म कर दिए, तीसरा चैप्टर क्या शुरू करने वाला है वो आपको जो है नेक्स्ट लेक्चर में बताऊंगी, ठीक है। अब आज मैं आपको पढ़ाने वाली हूँ क्या माइक्रोब एज अ बायो फर्टिलाइजर। पर उससे पहले अगर आप NEET या जेईई क्वालिफाइड करना चाहते हैं तो क्यों नहीं आते हमारी वेल क्वालिफाइड टीम में, टीम के साथ पढ़िए। They are marvellous, they are spectacular, they are genius, ठीक है। जाइए और देखिए इनके लेक्चर्स। चलिए तो आज हम शुरू करने वाले हैं microbes as a biofertiliser. बहुत ही क्यूट सा प्यारा सा छोटा सा लेक्चर है, फटाफट से इसको खत्म करेंगे। और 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 इसका एक पार्ट है which is a mycorrhiza, ठीक है बच्चों। mycorrhiza, mycorrhiza के बारे में आपको क्लास इलेवेंथ का लेक्चर लगाइए, ठीक है। क्लास इलेवेंथ में मैंने बहुत डिटेल से इसको पढ़ाया है, तो इसके लिए आपको क्लास इलेवेंथ का mycorrhiza का लेक्चर जो है प्रेफर करना पड़ेगा, ठीक है। लिंक आप देख सकते हैं, नीचे मैं लिंक लगवा दूंगी, वहां पे जाकर आप mycorrhiza का लेक्चर देख सकते हैं। डन है बच्चों, चलिए शुरू करते हैं। तो हम किन किन, देखिए biofertiliser, there are two types of fertiliser. One, एक तो होते हैं नॉर्मल फर्टिलाइजर, ठीक है, जो बोरियों में भर के आते हैं, ओके। तो एक तो है बच्चों नॉर्मल फर्टिलाइजर, ठीक है, एक है हमारे नॉर्मल फर्टिलाइजर। नॉर्मल फर्टिलाइजर कुछ नहीं होते, इसमें नाइट्रोजन होता है, इसमें फॉस्फोरस होता है, इसमें पोटेशियम होता है। पाउडर के फॉर्म में आते हैं। कैसे आते हैं बच्चों जी? ये आते हैं पाउडर के फॉर्म में, इनको बस आप छिड़क दीजिए और हो गया काम। पर ये हार्मफुल होते हैं, ठीक है। अगर आप बायो नॉर्मल फर्टिलाइजर की बात करेंगे तो ये केमिकल्स होते हैं, थोड़े, हालांकि थोड़ी की थोड़ी ही क्वांटिटी में इनका असर बहुत ज्यादा होता है, ध्यान से समझना, थोड़ी ही क्वांटिटी में इनका असर बहुत ज्यादा होता है। ये बात आपको क्लियर हुई? थोड़ी ही क्वांटिटी में असर बहुत भयंकर देते हैं, बहुत भयंकर देते हैं, पर जैसी बारिश होती है ये बह के चले भी जाते हैं। तो क्यों ना एक हम ऐसा एजेंट इस्तेमाल करें जिसमें हम microbes का इस्तेमाल करें एज अ फर्टिलाइजर, ठीक है। समझ में आई बात? तो क्या, कौन से microbes को हम एज अ बायो फर्टिलाइजर यूज करेंगे, आज के लेक्चर में हमें उससे जानना है। तो फर्टिलाइजर क्या होते हैं? जो सॉइल फर्टिलिटी को बढ़ाते हैं, जिससे सॉइल को ज्यादा, जिससे पेड़ को, जो प्लांट है उसको ज्यादा न्यूट्रिशन मिल सके और प्लांट अच्छे से ग्रो हो सके। सो केमिकल फर्टिलाइजर पहले, केमिकल फर्टिलाइजर जब भी हमको ज़्यादा टाइम नहीं है या किसान बहुत जल्दी में है या उसको जल्दी क्रॉप प्रोडक्शन देना है, तो ऐसी कंडीशन में केमिकल्स का इस्तेमाल करते हैं। केमिकल्स जो होते हैं वो हमेशा एग्रीकल्चर की जो इंक्रीजिंग डिमांड होती है उनको फुलफिल करते हैं, पर साथ ही साथ ये एनवायरमेंटल पोल्यूशन बहुत भयंकर करते हैं। यह मैंने आपको बताया कि जब पानी गिरता है तो पानी जब बहता है तो ये फर्टिलाइजर भी बहकर मेन वाटर बॉडी से मिल जाते हैं, फिर हम उनको पी लेते हैं तो हमारी बॉडी में भी आ जाते हैं, ठीक है। नाउ अगली बात, many problems associated with the over use of chemical fertiliser, बहुत सारी प्रॉब्लम्स होती हैं, इसलिए अब हमको इस फार्मिंग से, कन्वेंशनल फार्मिंग से स्विच करना पड़ेगा ऑर्गेनिक फार्मिंग में, जिसमें हम एटलीस्ट केमिकल का इस्तेमाल नहीं करें, क्योंकि अगर हम अपनी खेती में केमिकल का इस्तेमाल कर रहे हैं बच्चों जी, तो अल्टीमेटली उसका इफेक्ट हमारे शरीर को है, क्योंकि कहीं ना कहीं से घूम फिर कर वो तुम्हारे इकोसिस्टम में एंट्री ले ही लेगा। ये बात आपको क्लियर होनी चाहिए। ऑर्गेनिक फार्मिंग जो होती है ये raise, raising of the crops through the use of biofertiliser. हमको यहाँ पर बायोफर्टिलाइजर का इस्तेमाल करना है ताकि सॉइल फर्टिलिटी इंक्रीज हो सके और जो है पौधों को फायदा हो, ठीक है, ताकि ऑप्टिमम न्यूट्रिएंट्स जो है सॉइल फर्टिलिटी इंक्रीज हो, मतलब बहुत सारे मिनरल्स उसमें ऐड हो और मैक्सिमम न्यूट्रिएंट जो है वो आपके क्रॉप को मिल सके। This is O not C. Okay, done है बच्चों जी, आगे बढ़े। नेक्स्ट is biofertiliser क्या होते हैं? बायोफर्टिलाइजर कुछ नहीं है बच्चों जी, ये हैं ऑर्गेनिजम्स। क्या है? क्योंकि हम microbes पढ़ रहे हैं तो हमको ये बताना जरूरी है कि ये क्या है बच्चों, ये है हमारे ऑर्गेनिजम्स, ठीक है। ये ऑर्गेनिज्म क्या करते हैं? ये ऑर्गेनिज्म जो होते हैं ये सॉइल को न्यूट्रिएंट रिच बनाने का काम करते हैं, ठीक है। ये कौन-कौन से हो सकते हैं? कुछ भी हो सकते हैं, ये एल्गी हो सकते हैं, फंजाई हो सकते हैं, बैक्टीरिया हो सकते हैं, कुछ भी हो सकते हैं। और अब हम उनका क्लासिफिकेशन करना शुरू कर रहे हैं, चलिए देखते हैं। सबसे पहले आइए क्लासिफिकेशन बना दूं क्या इसके लिए, छोटा सा, एक छोटा सा नन्हा सा मुन्ना सा प्यारा सा, ठीक है। चलो देखते हैं microbes, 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 ठीक है, in as biofertiliser, biofertiliser done है बच्चों, ठीक है, कोई दिक्कत कोई परेशानी ना। इसमें हम लोग जो है सबसे पहले फ्री लिविंग के बारे में बात करेंगे, ठीक है, फ्री लिविंग बायोफर्टिलाइजर के बारे में बात करेंगे, ठीक है। फ्री लिविंग बायोफर्टिलाइजर में हम अलग-अलग माइक्रो ऑर्गेनिजम्स का इस्तेमाल करेंगे। सबसे पहला फ्री लिविंग में हम लोग इस्तेमाल करते हैं एजो एजो, जैसे कि एजोटोबैक्टर, एजोटोबैक्टर। Biology का स्टूडेंट है तुम लोग, बायोलॉजी का स्टूडेंट है हम सब, तो कम से कम ये छोटे-छोटे एग्जाम्पल्स तो याद होने ही चाहिए बच्चों, ठीक है। एजोटोबैक्टर एंड azospirullum, ठीक है, azospirullum, ठीक है। और फ्री लिविंग में हम बात करते हैं किसकी, जैसे कि cyanobacteria, ठीक है, cyanobacteria, ब्लू ग्रीन एल्गी, ठीक है। उसके बाद हम्म, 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 anabaena, ठीक है, उसके बाद nostoc, nostoc, उसके बाद ऑसिलेटोरिया। डन, समझ में आई बात। अब आपके मन में ये सवाल होना चाहिए, अच्छा फ्री लिविंग का मतलब क्या होता है, ये काम क्या करते हैं, ध्यान से सुनो, ये काम क्या करते हैं बच्चों जी, ध्यान से देखना है ना, ओके, ध्यान से देखो, ये करते हैं बच्चों, ला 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 ला, यहाँ पे स्टार पे लिखती हूँ, ठीक है। अ, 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 ये अच्छा नहीं लग रहा है, क्यों, this is not looking good.
आ, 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 ये भी अच्छा नहीं लग रहा है, थोड़ा नीचे बनाती हूँ। हम्म, ओके, ये करते हैं बच्चों फ्री लिविंग नाइट्रोजन फिक्सेशन, ठीक है, ये करते हैं फ्री लिविंग नाइट्रोजन, देखो अलग ही निकले जा रहा है बाहर, फिक्सेशन। अब फ्री लिविंग नाइट्रोजन फिक्सेशन से क्या होता है, ये बात आपको हमेशा पता होनी चाहिए कि कोई भी प्लांट जो होता है उसकी जो रूट होती है बच्चों, वो कभी भी एनवायरमेंटल नाइट्रोजन को यूज नहीं कर सकती ना। समझ में आई बात? कोई भी प्लांट जो है वो कभी भी एनवायरमेंट, कोई भी प्लांट जो है वो कभी भी एनवायरमेंटल नाइट्रोजन को यूज नहीं कर सकता है। समझ में आई बात? तो सबसे पहले इस नाइट्रोजन को कन्वर्ट होना होगा अमोनिया में, फिर ये अमोनिया से कन्वर्ट होगा NO2 में, और फिर इसे यूज करेगा। क्लियर है? This process is called as nitrogen fixation. इसे हम क्या करते हैं? नाइट्रोजन फिक्सेशन। क्लियर है? अब ये जो है ये फ्री लिविंग होते हैं सॉइल में, ठीक है। इनका काम होता है कि ये जो है इसको इसमें, ठीक है, और इसको इसमें कन्वर्ट कर देते हैं। ये पूरी कहानी कहाँ चल रही है? सॉइल में, और फिर इसे कौन ले लेता है? प्लांट, ठीक है। तो ये बच्चों जी अपना काम सॉइल में करते रहते हैं, कोई टेंशन नहीं, इसलिए फ्री लिविंग है, इनको कोई मतलब नहीं, भाड़ में गया आपका प्लांट। ये फ्री लिविंग अपना जो है नाइट्रोजन फिक्स करते रहते हैं, और फिर वो जो नाइट्रोजन इन्होंने फिक्स की in the form of ammonia, उसको फिर प्लांट ले लेता है। तो कभी भी एनवायरमेंटल नाइट्रोजन प्लांट नहीं ले सकता है। तो अल्टीमेटली इसने क्या किया, इसने सॉइल में नाइट्रोजन के अमाउंट को बढ़ाया, उस नाइट्रोजन को प्लांट ने लिया, तो प्लांट में नाइट्रोजन बना। अल्टीमेटली जितने भी प्रोटीन वोटीन प्लांट बना रहा है वो नाइट्रोजन के हेल्प से ही बना रहा है। जितनी भी चीजें, जितने पिगमेंट बन रहे हैं क्लोरोफिल, उसमें नाइट्रोजन है। हर चीज जो बन रही है प्लांट के अंदर उसमें नाइट्रोजन होना चाहिए। तो एनवायरमेंटल नाइट्रोजन तो प्लांट ले नहीं सकता। तो ये जो आपके, अ, ऑर्गेनिज्म होते हैं, the blue green algae and these bacterias, ये जो होते हैं ये ऑर्गेनिज्म, ये फ्री लिविंग नाइट्रोजन को फिक्स करके, अ, जो है अब वो सॉइल में पड़ा रहता है, सॉइल की फर्टिलिटी इंक्रीज हुई और बाद में प्लांट के रूट ने उसे ले लिया। क्लियर हो गई इतनी बात। नाउ <clears throat> अब मैं बात करती हूँ सिम्बायोटिक, ठीक है, सिम्बायोटिक, सिम्बायोटिक माइक्रो ऑर्गेनिज्म के बारे में। चलिए स्लाइड में देखते हैं अपन क्या लिखे हैं स्लाइड में, फिर आगे बढ़ते हैं। और यह सिम्बायोटिक सबसे पहले देखो, फ्री लिविंग में मैंने azospirullum एजोटोबैक्टर लिखा है, ठीक है। तो ये क्या करते हैं, it can fix the atmospheric nitrogen while free living in the soil, यही लिखा है इसमें, कोई टेंशन तो नहीं। आगे बढ़े, नेक्स्ट is fungi के बारे में तो अभी पढ़ाऊंगे, फंजाई दिया है सबसे पहले, फंजाई दिया है यार, cyanobacteria, ठीक है। cyanobacteria में क्या दिया हुआ है, cyanobacteria ये ऑटोट्रॉफिक microbes होते हैं, ठीक है। अच्छा एक और चीज मैं बताती हूँ इसमें, देखो देखो ये दोनों फ्री लिविंग हैं, पर इसमें और इसमें क्या अंतर होता है। देखो ये अपना नाइट्रोजन फिक्सेशन एक स्पेशल, जैसे मान लो ये है ना, इनके पास एक स्पेशल टाइप की सेल होती है जिसे हम कहते हैं हेट्रोसिस्ट।
हेटेरोसिस्ट, ठीक है। तो ये जो नाइट्रोजन फिक्सेशन करते हैं ये अपनी स्पेशल टाइप की सेल के अंदर करते हैं जो कि एनारोबिक एनवायरनमेंट इनको देता है, इसको कहते हैं हेटेरोसिस्ट। और अगर किसी को इसके बारे में ज्यादा पढ़ना है तो क्लास इलेवेंथ में इसका लेक्चर पड़ा हुआ है, आप जाके देख सकते हो, ठीक है। आगे बढ़े, cyanobacteria का लेक्चर मैंने बनाया। तो cyanobacteria are the autotrophic microbe, ये अपना भोजन स्वयं बनाते हैं फोटोसिंथेसिस से, ठीक है। Widely distributed in aquatic and terrestrial environment, many of which can fix the atmospheric nitrogen. मैंने आपको एग्जांपल बता दिए, ठीक है। जैसे कि आपको मैंने बताया anabaena, nostoc, ऑसिलेटोरिया, ठीक है। In paddy fields, paddy field मतलब धान, ठीक है, फील्ड में cyanobacteria जो होता है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट बायोफर्टिलाइजर होता है। ये हमेशा याद रखना, anabaena जो होता है ये बहुत ज्यादा, बहुत बहुत ज्यादा यूज किया जाता है इन द पैडी फील्ड्स ताकि चावल में नाइट्रोजन फिक्स हो सके। Blue green algae, this is the blue green algae. Blue green algae adds the organic matter to the soil and increases its fertility. तो अल्टीमेटली जो ब्लू ग्रीन एल्गी है उसको ऑर्गेनिक मैटर प्रोवाइड करता है जिससे सॉइल फर्टिलिटी इंक्रीज हो सके, ठीक है। उसके बाद मैं आपको और बताना चाहती हूँ, ल ल ल ल ल ल, चलो आओ देखते हैं। नेक्स्ट is, अब मैं बताऊंगी आपको कुछ ऐसे ऑर्गेनिजम्स के बारे में जो कि सिम्बायोटिक होते हैं, ठीक है। अब सिम्बायोटिक माइक्रो ऑर्गेनिज्म भी दो प्रकार के हो सकते हैं, या तो ये leguminous प्लांट के साथ, या तो ये leguminous प्लांट के साथ एसोसिएशन शो कर सकते हैं बच्चों, ठीक है, leguminous प्लांट के साथ, ठीक है, या तो ये नॉन leguminous प्लांट के साथ भी एसोसिएशन शो कर सकते हैं, ठीक है, नॉन leguminous प्लांट्स के साथ भी एसोसिएशन शो कर सकते हैं। Now symbiotic association क्या होता है? मतलब हम दोनों एक दूसरे के साथ रहेंगे और एक दूसरे का फायदा करेंगे, समझ रहे हो ना बात को? हम दोनों एक दूसरे के साथ रहेंगे और एक दूसरे को फायदा करेंगे। leguminous प्लांट कौन से होते हैं? लेग्यूम वाले प्लांट होते हैं जिनके में रूट नोड्यूल्स होते हैं, जैसे कि मटर हो गया, चना हो गया, दालें हो गई। इसका एग्जाम्पल leguminous प्लांट के साथ कौन शो करता है? राइजोबियम, ठीक है। राइजोबियम क्लास इलेवेंथ में सब कुछ पढ़ा रखा है मैंने, आप जाके उसके लेक्चर लगा सकते हैं। राइजोबियम, राइजोबियम क्या करता है बच्चों जी, ध्यान से सुनिएगा। राइजोबियम क्या करता है? राइजोबियम जो है एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन को प्लांट को देता है, ठीक है। ये जो है एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन को किसको देता है? प्लांट को देता है। बदले में प्लांट इसे क्या देता है? शेल्टर देता है, शेल्टर देता है और आपका न्यूट्रिशन देता है, न्यूट्रिशन देता है। तो ये हुआ सिम्बायोटिक एसोसिएशन, ठीक है। नॉन leguminous प्लांट में हम पढ़ते हैं फ्रैंकिया के बारे में, ये आपके NCERT में लिखा हुआ है, ठीक है। तो नॉर्मल प्लांट में जो सिम्बायोटिक एसोसिएशन जो ऑर्गेनिज्म शो करता है वो होता है आपका फ्रैंकिया, और leguminous प्लांट के साथ जो सिम्बायोटिक एसोसिएशन शो करते हैं वो होते हैं rhizobium. Rhizobium atmos rhizobium and Frankia ये एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन को फिक्स करते हैं और आपका जो नाइट्रोजन कंटेंट है वो प्लांट को दे, देते जाते देते जाते देते जाते, फ्री लिविंग नहीं है ये, एसोसिएटेड है। और नॉन leguminous में फ्रैंकिया, ठीक है, बहुत ही फ्रैंक है ये, ओके। आगे बढ़ते हैं।
ठीक है। तो राइजोबियम, ध्यान से सुनो, राइजोबियम देखो ये फ्लो चार्ट याद रखना बच्चों, ये फ्लो चार्ट आप कॉपी में बनाना, मैं बना के नहीं लाई हूं इसलिए मैंने यहाँ पे बताया है, उम्मीद कर रही हूँ कि आपको ये पता होगा। समझ में आ रही बात? अब बेटा जी ये फ्रैंकिया क्या है ये भी बता दूं मैं आपको। फ्रैंकिया है आपका एक बैक्टीरिया, ठीक है। फ्रैंकिया क्या है? ये आपका बैक्टीरिया है। पर ये कैसा होता है, कोई भी नॉर्मल प्लांट जिसको नाइट्रोजन बहुत ज़्यादा, जिसमें नाइट्रोजन कंटेंट होता है, उसमें फ्रैंकिया जैसे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स जो होते हैं ये आपका नाइट्रोजन फिक्स करके देते हैं। और राइजोबियम जो होता है वो रूट नोड्यूल वाले प्लांट्स में नाइट्रोजन फिक्स करके देता है। तो ये बेटा जी ये नाम आपको याद रखने हैं, ठीक है। ये आपके जो है बैक्टीरिया, ये हैं आपके ब्लू ग्रीन एल्गी, ठीक है, ये है आपके बैक्टीरिया, ये भी बैक्टीरिया, ये आपको ऐसे याद रखें। नाउ अगर मैं एसोसिएशन की बात कर रही हूँ, ठीक है, अगर मैं एसोसिएशन की बात कर रही हूँ तो मैं नहीं भूल सकती हूँ mycorrhiza को। किसको नहीं भूल सकती हूँ? मेरे राजा बेटा mycorrhiza को, ठीक है। तो मेरे लल्ला माइको का मतलब होता है फंगस, ठीक है। माइको, ये लेक्चर तो बहुत आसान है और ये ऑलरेडी क्लास इलेवेंथ में आपने पढ़ लिया है तो कोई टेंशन होनी नहीं चाहिए, ठीक है। सो mycorrhiza और राइजा का मतलब होता है root, so it is the association between root and fungus, ठीक है। तो मान लो कि अगर कोई प्लांट है यहाँ पे, ठीक है, बहुत ही छोटू सा लेक्चर है ये और इसमें आपको ज्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। सो, मान लो कि ये कोई प्लांट की रूट है, ज्यादातर जैसे कि रूट में मैं आपको बताऊं पाइनस, ठीक है, आपको मैं बताऊं कि पाइनस जो है सर्वाइव नहीं कर पाएगा, ग्रो नहीं कर पाएगा अगर उसमें माइकोराइजा का एसोसिएशन नहीं होगा। ये कुछ प्लांट होते ही ऐसे हैं। और बहुत ही इंपॉर्टेंट फंगस जो mycorrhiza एसोसिएशन में होता है वो होता है ग्लोमस, ठीक है, आपकी इस, इस, उसमें NCERT में दिया हुआ है। अब ये जो रूट है, यहाँ पर जो फंगस है, नॉर्मल रूट जो होती है वो प्लांट का बहुत सारा न्यूट्रिएंट नहीं ले पाती सॉइल से, पर यहाँ पर जो फंगस के हाइफी रहते हैं, ठीक है, ये जो आपके फंगल हाइफी रहते हैं ये पूरा एक ऐसा नेटवर्क जाल जैसा बना लेते हैं, ठीक है। ये जो आपके फंगल हाइफी हैं, ये फंगल हाइफी एक जाल जैसा बना लेते हैं, ये आपको पता होना चाहिए। So this fungal hyphae will make a जाल, नेट बना लेता है और आपके सॉइल में दूर दूर से नाइट्रोजन, फॉस्फोरस, मेनली फॉस्फोरस, ये जो फंगल हाइफी है मेनली फॉस्फोरस को किसको देता है, रूट को देता है, ठीक है। बदले में रूट इसको क्या देती है, बदले में रूट इसको देती है ग्लूकोज। समझ में आई बात? तो ये भी तो एक सिम्बायोटिक एसोसिएशन हुआ कि नहीं हुआ, ठीक है। अब mycorrhiza के अलग-अलग प्रकार हैं जो आपको क्लास इलेवेंथ में लेक्चर्स में देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। तो सिम्बायोटिक एसोसिएशन में हमने तीन प्रकार की चीजें पढ़ी। पहला हमने पढ़ा leguminous प्लांट और राइजोबियम का एसोसिएशन, फिर हमने पढ़ा नॉन leguminous प्लांट और फ्रैंकिया बैक्टीरिया का एसोसिएशन, और फिर हमने पढ़ा, अ, <clears throat> plant root और फंगस का एसोसिएशन। प्लांट रूट में मैंने पाइनस का एग्जाम्पल दिया और फंगस में ग्लोमस का एग्जाम्पल दिया। फंगस का काम होता है दूर दूर से जाकर न्यूट्रिएंट सॉइल से खींच कर लाना और रूट को देना, ठीक है। खासकर जो फंगस जो न्यूट्रिएंट सबसे अधिक खींच रहा है उसका नाम है फॉस्फोरस, और बदले में रूट उसको क्या देती है, ग्लूकोज बना बना के, ठीक है। चलिए, तो ये वो आपका एसोसिएशन। सो राइजोबियम वाली कहानी हो गई है आपकी, ठीक है। लुक एट this, nodule वाले प्लांट में एसोसिएशन दिख रहा है आपको, ठीक है। फंगस में देखते हैं तो आपने क्या देखा कि हम cyanobacteria को भी एज अ Biofertiliser की यूज कर रहे हैं क्योंकि वो नाइट्रोजन का कंटेंट बना बढ़ा रहा है आपके रूट में, ठीक है। उसके बाद हम लोगों ने सॉइल में, रूट में, दोनों में, और हमने जो है नॉन leguminous फ्रैंकिया के बारे में सीखा। भैया आपने फंगस mycorrhiza में भी आपने सीखा कि वो रूट को दे रहा है एज अ न्यूट्रिएंट, जो कि एज अ हर जो है एक फर्टिलाइजर का काम होता है कि भाई आप किसी भी तरीके से न्यूट्रिएंट प्लांट की रूट को दो। उसके बाद cyanobacteria में भी हमने एग्जाम्पल पढ़ा कि वो रूट में जो है न्यूट्रिएंट प्रोवाइड करवाने का काम कर रहे हैं by the absorption of nitrogen और by the fixation of nitrogen, ठीक है। Symbiotic association with the root of higher plant known as micro association of fungus. यहाँ पे एक लाइन ऐड होनी चाहिए, association of fungus. Now this is right. Symbiotic associations of fungus with root of higher plant known as mycorrhiza. Example Glomus form the mycorrhiza, ठीक है। Fungal symbiote absorb the phosphorus from the soil and passes to the plant, यही कर रहा है। देखो यहाँ पर कोई mycorrhiza नहीं, यहाँ पर देखो विद mycorrhiza कितना ज्यादा नेट जैसा दिखाई दे रहा है, ठीक है। अब उसके बाद ध्यान से अगर देखो, देखो एक रूट में किस तरीके से फंगल हाइफा एक जाल जैसा बनाए हुए हैं, ठीक है। Plant having such association also show the resistant to root borne pathogen, tolerant to salinity and drought. तो अगर फंगस ऐसा जाल बिछा के रखेगा तो वो ज्यादा से ज्यादा पानी खींचेगा, तो सूखा भी आएगा तो कोई टेंशन नहीं है, पैथोजेंस को अंदर नहीं आने देगा, ठीक है। साथ ही साथ जो है हिल भूकंप भी आ गया तो पेड़ गिरेगा नहीं। Now and overall increase in plant growth and development. Ultimately उसको न्यूट्रिएंट प्रोवाइड कर रहा है, प्रोटेक्शन दे रहा है, सपोर्ट दे रहा है, गिरने नहीं दे रहा है, टॉलरेंट बना रहा है, ठीक है। No return fung in return, no return, ठीक है, in return fungi get shelter, fungi को शेल्टर मिलता है और फूड मिलता है आपके रूट से, ठीक है। तो उसने क्या क्या दिया, उसने सॉइल से रूट दिया रूट को, ठीक है, जैसे फॉस्फोर सॉइल से क्या दिया, न्यूट्रिएंट दिया रूट को, क्या दिया सबसे अधिक दिया भैया फंगस, क्या दिया फंगस, ए, फंगस बोल रही हूँ, फॉस्फोरस। उसके बाद उसको टॉलरेंस दिया, सपोर्ट दिया, ठीक है। अब बहुत सारे टाइप के mycorrhiza हो सकते हैं, जैसे कि एक्टोमाइकोराइजा, ठीक है। Hyphae of the fungus only form the mantle on the outer surface of root. Mantle मतलब जाल जो होता है वो सिर्फ रूट के बाहर बाहर होता है, ठीक है। Increasing absorption of water minerals, जैसे कि पाइनस में जो एसोसिएशन होता है वो एक्टोमाइकोराइजा, ठीक है। Mycorrhiza absorb store the nitrogen, phosphorus, potassium and calcium. और ज्यादातर जो फंजाई इसमें एसोसिएशन शो करते हैं वो होते हैं आपके बेसिडियोमाइसिटीज, ठीक है, क्लब फंजाई जिनको हम कहते हैं। मेरी बात इतनी समझ में आई? तो <clears throat> there are Different kinds of mycorrhiza, ectomycorrhiza, endomycorrhiza, ये सब क्लास इलेवेंथ में मैंने पढ़ा रखा और उम्मीद ये कर रही हूँ मैं कि आपने क्लास इलेवेंथ में पढ़ा होगा, और अगर नहीं पढ़ा है तो मैंने पढ़ा रखा है, आप जाके mycorrhiza का लेक्चर देख सकते हैं, उसमें कोई परेशानी नहीं है, कोई शर्म नहीं है बेटा जी, NEET में तो सब आना है, ठीक है। तो आपको मैंने क्या बताया कि अगर रूट के अपर सरफेस पे कोई जाल दिखाई दे रहा है तो ये एक्टोमाइकोराइजा है, समझ में आ गई बात, ठीक है। mycorrhiza जो होता है वो क्या काम कर रहा है, वो नाइट्रोजन फॉस्फोरस न्यूट्रिएंट को सॉइल से एब्जॉर्ब कर रहा है और रूट को प्रोवाइड कर रहा है। साथ ही साथ जो फंगस एक्टोमाइकोराइजा में इन्वॉल्व होते हैं वो बेसिडियोमाइसिटीज के मेंबर होते हैं। एंडोमाइकोराइजा अगर आप देखें तो जो आपकी रूट के अंदर पूरा हाइफी घुसा हुआ रहता है, ठीक है। Fungal hyphae penetrate to the cortex cell of root, ठीक है, जैसे ऑर्किड, कॉफी, वुडी प्लांट्स, ठीक है। These mycorrhiza को हम वेसिकुलर एर्बेस्कुलर mycorrhiza भी कहते हैं, वैम्स कहते हैं। It is very important question बच्चों, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। जो अंदर घुसे रहते हैं उनको हम वेसिकुलर एर्बेस्कुलर mycorrhiza भी कहते हैं, क्योंकि कॉर्टिकल सेल्स जो होती है वो मोटी हो जाती है इसके एंट्री से, उनको ही हम अर्बस्कल कहते हैं, ठीक है। और बहुत अधिक फॉस्फोरस एब्जॉर्प्शन करते हैं और जाइगोमाइसिटीज के मेंबर इसके साथ ही होते हैं फंगस के, ठीक है। समझ आ गई बात, दैट्स इट, ठीक है। ये वाला मैंने आपको पढ़ाई दिया, cyanobacteria डन हो गई। Currently, number of biofertilizer are available commercially in the market and farmer use this regularly in the fields. बहुत सारे Biofertilisers हमको ड्राई फॉर्म में मिलते हैं, हम कंटिन्यूसली अप्लाई कर रहे हैं, जिसकी वजह से केमिकल पे डिपेंडेंसी खत्म हो गई है और हमें लॉस भी नहीं होगा, ठीक है। फ्रैंकिया एक एक्टिनोमाइसिटीज का मेंबर है, ये सिम्बायोटिक एसोसिएशन बताता है root nodule of the non leguminous plant, ठीक है, जैसे कि कैजुरिना एंड अल्नस। अल्नस नाम याद रखना, ये NCERT का एग्जाम्पल है जो मैं बताना भूल गई थी, ठीक है। उसके बाद symbiotic cyanobacteria Anabaena Azolla fix the nitrogen in the leaves of Azolla. Anabaena is a cyanobacteria, Azolla is a plant, और इन दोनों का एसोसिएशन करता है, ठीक है। एसोसिएशन एजोला और anabaena का एसोसिएशन है जो नाइट्रोजन फिक्स करके देता है, ठीक है। तो ये एग्जाम्पल तो अपन डिस्कस कर ही लिए थे। तो Frankia is a bacteria, symbiotic association with the non leguminous plant, example is Alnus, और anabaena के साथ एसोसिएशन है एजोला का, ठीक है। एजोला पिनेटा ये एक टेरिडोफाइट होता है जो मैंने बताया, ये प्लांट टेरिडोफाइट है और राइस फील्ड में ये जो है बहुत ज्यादा यूज किया जाता है, ठीक है। Anabaena lives in coralloid root of Cycas, Anabaena cycadei, ठीक है। ये पॉइंट्स है जो मैंने आपको बताया, दैट्स इट। अब हम बात करते हैं माइक्रो। अच्छा ये समझ में आया आपको? ये वाला अगर आपको नहीं समझ में आया इलेवेंथ क्लास में, आप प्लीज आप बायो mycorrhiza का लेक्चर देखना। जो साइकस होता है, कोरोलाइड anabaena जो साइकिडेस होता है, anabaena क्या है? ये cyanobacteria जो साइकस के रूट में मिलता है। एजोला एक टेरिडोफाइट है। anabaena और एजोला का जो एसोसिएशन होता है ये आपके सॉइल में नाइट्रोजन का कंटेंट बढ़ाता है, और इस एसोसिएशन को हम राइस फील्ड में यूज करते हैं ताकि सॉइल में नाइट्रोजन बढ़े, जिसकी जो और बेसिकली नाइट्रोजन फिक्स हो और वही फिक्स नाइट्रोजन फिर राइस फील्ड को मिल सके, राइस पैडी प्लांट को मिल सके। आगे बढ़े, NCERT देख लेते हैं। With our present day lifestyle, environmental pollution is a major cause and concern, ठीक है। The use of chemical fertilizer बहुत ज्यादा होता जा रहा है, जिसकी वजह से बहुत ज्यादा पोल्यूशन बढ़ रहा है।
और ऑब्वियसली केमिकल फर्टिलाइजर यूज करने से ह्यूमन बीइंग को भी लॉस है, इसलिए बहुत ज़्यादा प्रेशर है कि हम ऑर्गेनिक फार्मिंग का इस्तेमाल करें और बायोफर्टिलाइजर का इस्तेमाल करें। बायोफर्टिलाइजर आर ऑर्गेनिज्म, ये क्या होते हैं? ऑर्गेनिज्म होते हैं। ये क्या करते हैं? न्यूट्रिएंट की क्वालिटी इन्हेंस करते हैं सॉइल में, और इनमें हम बैक्टीरिया को भी इस्तेमाल कर सकते हैं, फंजाई को भी और cyanobacteria को भी इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। हम लोगों ने पढ़ा है रूट नोड्यूल में इन द leguminous प्लांट का किसका एसोसिएशन? राइजोबियम का। ये बैक्टीरिया क्या करते हैं? ये बैक्टीरिया एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन को फिक्स करते हैं इन द अमोनिया और फिर उसे जो है, अ, सॉइल को देते हैं, सॉइल से फिर प्लांट में जाता है, ठीक है। फिर उसके बाद other bacteria fix atmospheric, atmospheric nitrogen in the, in the free living form, जैसे कि एजोला, एजोटोबैक्टर, एजो, azospirullum एंड एजोटोबैक्टर, ठीक है। ये फ्री लिविंग होते हैं। फंजाई भी होते हैं, फंजाई भी रूट को न्यूट्रिएंट, न्यूट्रिएंट्स खींच खींच कर देते हैं, जैसे association is the mycorrhiza. Glomus fungus का मेंबर है जो कि पाइन ट्री के साथ लगा रहता है। फंगल एसोसिएशन जो होते हैं फास्फोरस को एब्जॉर्ब करते हैं और सॉइल को देते हैं, देन वो प्लांट में जाता है। Plant having such association show the benefit, other benefit कैसे? प्लांट जो है वो पैथोजन को आने नहीं देता, रेजिस्टेंट बनाता है, उसको सूखे से बचाता है, सैलिनिटी से बचाता है। अल्टीमेटली ये सब चीजें प्लांट ग्रोथ में ऐड हो जाती हैं। डन। cyanobacteria को भी हम एज अ किसकी तरह इस्तेमाल कर सकते हैं? बायोफर्टिलाइजर की तरह, जैसे कि anabaena, nostoc, ऑसिलेटोरिया। ये एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन को फिक्स करते हैं और उसके बाद ये जो नाइट्रोजन का फॉर्म सॉइल में है उसे रूट को देते हैं। पैडी फील्ड में हम cyanobacteria एक बहुत इंपॉर्टेंट बायोफर्टिलाइजर की तरह इस्तेमाल होता है, ठीक है, जैसे कि आपका anabaena और आपका एजोला का वो association. Blue green algae also add the organic matter, ammonia, organic matter to the soil and increase its fertility. Currently in our country a number of biofertiliser available हैं, ठीक है, फार्मर्स इनको रेगुलरली यूज कर रहे हैं, जिसकी वजह से आपके केमिकल्स पे डिपेंडेंसी खत्म हो गई। डन है बच्चों, <clears throat> ठीक है। ये एक बहुत ही छोटा सा चैप्टर था, चैप्टर मतलब कि चैप्टर भी छोटा था और टॉपिक तो बहुत ही छोटा था। ये सारे टॉपिक्स हम क्लास इलेवेंथ में पढ़ चुके हैं, बस इसमें आपको नाम याद रखने हैं और एक एज अ बायो स्टूडेंट ये सारे नाम आपको याद होने चाहिए, ठीक है। समरी देखते हैं, ठीक है। तो ये आपको समझ में आया कि anabaena को हम पैड-, पैडी फील्ड में क्यों यूज करते हैं, क्योंकि पैडी फील्ड में नाइट्रोजन की जरूरत होती है। तो anabaena क्या करता है कि एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन को ला के फिक्स कर देता है और फिर वही फिक्स नाइट्रोजन को आपका चावल ले लेता है। समझ में आई बात? समरी, ठीक है। इस चैप्टर में हमने क्या पढ़ा? इस चैप्टर में हमने ये पढ़ा microbes के अलग-अलग जगह पे यूज पढ़े। सबसे पहले हमने उसको डेयरी इंडस्ट्री में पढ़ा माइक्रोब का यूज, ठीक है, जिसमें सैक्रोमाइसिस, फिर हमने बेकरी में पढ़ा, डेयरी इंडस्ट्री में हमने लैक्टोबैसिलस के बारे में पढ़ा, बेकरी इंडस्ट्री में हमने सैक्रोमाइसिस के बारे में पढ़ा, फिर हमने चीज़ के बारे में पढ़ा, ठीक है, फिर उसके बाद हमने एंटीबायोटिक में यूज़ पढ़ा, ठीक है, फिर उसके बाद हम लोगों ने बायोगैस में पढ़ा, फिर उसके बाद हम लोगों ने किस में पढ़ा भैया, सीवेज ट्रीटमेंट में पढ़ा, फिर उसके बाद हम लोगों ने बायो कंट्रोल एजेंट की तरह माइक्रोब का यूज़ पढ़ा और लास्ट में आज हमने बायो फर्टिलाइजर की तरह माइक्रोब का यूज़ पढ़ा। So this is it, the chapter is over.
आवाज़ भी बैठ गई मेरी। बहुत जल्दी हमने चैप्टर खत्म किया और उम्मीद कर रही हूँ कि ये सब आपको समझ में आ गया होगा। तो आज की क्लास में हमने सीखा microbe as a biofertiliser agent, ठीक है। हम किसी भी माइक्रोब को एज अ बायोफर्टिलाइजर नहीं यूज कर सकते, हम कुछ बैक्टीरिया को इस्तेमाल कर सकते हैं जैसे कि राइजोबियम, फ्रैंकिया। रूट नॉड्यूल वाले प्लांट में जो होते हैं leguminous प्लांट में राइजोबियम, नॉन leguminous में फ्रैंकिया, ठीक है। हम cyanobacteria का भी इस्तेमाल कर सकते हैं जो फ्री लिविंग होते हैं, एजोटोबैक्टर, azospirullum. कुछ स्पेशल टाइप के ये बैक्टीरिया होते हैं जो आपके क्या करते हैं, नाइट्रोजन फिक्सेशन करते हैं। कुछ cyanobacteria भी नाइट्रोजन फिक्सेशन कर सकते हैं जैसे कि nostoc, ऑसिलेटोरिया, anabaena. anabaena का इस्तेमाल, anabaena साइकस के रूट में होता है ज़्यादातर, वहाँ पर नाइट्रोजन फिक्सेशन करने का काम करता है, पर हम इसे पैडी फील्ड्स में भी इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद हम लोगों ने पढ़ा माइकोराइजल एसोसिएशन, जिसमें हमने ग्लोमस का एग्जाम्पल पढ़ा। ये एक फंगस है जो कि पाइन ट्री के साथ रहता है, समझ आ गई बात। उसके बाद हम लोगों ने जो है cyanobacteria के कुछ और एग्जाम्पल पढ़े, जिसमें हमने एलनस नाम का एक प्लांट पढ़ा जो कि एक टाइप का क्या है बच्चों जी, प्लांट है जिसमें नाइट्रोजन फिक्सेशन करता है cyanobacteria. सो आज हम लोगों ने पढ़ा बायोफर्टिलाइजर का, microbes का use as a biofertiliser. I hope you learn and enjoy the session. अगर आप इसी तरीके से मेरे इंपॉर्टेंट लेक्चर चाहते हैं तो वेबसाइट class 12th में जाइए, मेरी फोटो पे क्लिक करिए, चैप्टर वाइज प्लेलिस्ट बनी हुई है, आप जाइए उसे एंजॉय करिए। सो, हमने ये वाला चैप्टर ओवर किया। नेक्स्ट मैं कौन सा चैप्टर पढ़ाने वाली हूँ वो मैं आपको सरप्राइज ही रखूंगी, आप कम्युनिटी पोस्ट पर जाके उसे दे सकते हैं। See you in the next session, तब तक thank you so much and bye bye.